सुही गाइस विल्कम बैक इन में टू चैनल पासवान गविंग इन में आप लोगों के लिए लिए आ चुका हूं यह कौन न्यू वीडियो अब देखो यह चीज में अच्छे से जानता हूं कि आप लोग भी ग्रैन मास्टर करना चाहते हो बट मैं आपकी जानकरी के लिए मास्टर करो या ग्रैन मास्टर बट दोनों में सबसे कॉमन चीज यह रहती है कि आपको अच्छे खासा प्लस गेंग करना पड़ता है इक मास्टर प्लेयर के प्लस में बहुत ज्यादा अंतर रहता है दोनों में जमीन आसमन का फरक रहता है अब मेरे कहने का मलब समझ अगर आप समझ जाओं तो यह भी पोसिबल नहीं है मैं बलकि आपको करके भी दिखाने वाला हूं कि आज में कितना ज्याधा प्लस आप लोगों को इस वीडियो में गेंट करके दिखाता हूं यहां मैं अपनी गेमप्ले के कुछ क्लिप से दिखाने वाला हूं जिनमें से पहली किलिप यह ती जहां मैंने और इड़ी शेकल कर लिये हैं अब बचे हैं लास के सीफ बारा बंदे जिनमें से तो दो हमी हैं तो बस टॉप 10 में हम आ चुके हैं अब देखो यहां लूट के पर सिफ मेरे पास थॉंसन थी कि मैं रिवाइब होके आया था बट मैं अपनी सारी लूट यहां उतर के कंप्लीट करने वाला था क्यूंकि यहां काफी सारी लूट पड़ी थी एंड साथी में कुछ सामने बंदे भी थे बट अब उनको मैं कैसे मारूंगा वो मैं आपको बाद में बताता हूं पहले हम अपनी लूट कंप्लीट करते हैं क्यूंकि यहां मैं कोई भी बेवकूफी नहीं करने वाला हूं पहले अपनी लूट पूरी की तरीके से कंप्लीट करूंगा और बाद में ही वो बंदों को छेड़ूंगा किल के नाम पे मेरे पास औरेडी क पास होनी चाहिए अभी भी एक बंदा वहां पे था जिसे मैं एजीली मानने वाला हूं बस बहुत सोच समत के अब देखो यहां पे वो बंदा जैसे ही मुझे टार्गेट करता है तो मैं पहले हैट सोट मारता हूं और भी डारेक्ली रस मार देता हूं अब यहां एक प्लेयर सब कुछ मिल चुका था मेरे क्याल से तो मैंने अपनी लूट कंप्लीट करने के बाद सामने को और एक बंदा देख लिया था जो कि जोन के अंदर आ रहा था अब देखो इसे मार पाता उससे पहले पीछे से मुझे डेमेज बने लगता है तो मैं थोड़ा आगे आगे यहां एक मेरी किस लेता हूं विकोस मेरे पास एक लास मेडी है जिसका यूज करना ही बड़ेगा मेरी एस्पी कम थी अब देखो इस बंदे पर मैं रस मानने वा क्योंकि अब बचेंसे लास के चार बंदे और मैं ऐसी कोई भी बेवकुफी नहीं करने वाला जिससे गेम छूटे या भी बुईया मिस हो जाए बिकोस इतना लास तक आके आपसे बुईया मिस हो जाए तो भाई कोई फाइदा नहीं यहां तक आने का लेको इतना लास जोन में आके इतनी अच्छी लूट होने के बाद आपके जब टीमेट भी अलाइब है तो भी बुईया चूट जाए तो यह एक बेवकुफी कहलाएगी ऐसा होना भाई ग्रैंड मास्टर प्लेयर के मुझे थबा बराबर है तो एसा मत किया करो कि आपका बुईया चूट जाए इनके साथ भी होता है यह पागल को तो मैं पहले डाउन कर देता हूं जो यहां कर रहाता है और थे जान दो कि हम लोगों की एक इस पी भी नहीं गहीं है इनको मानने के चक्कर में भाई इन लोगों को इतना स्मूथ ली मारा कि मुझे खुद को हैरानी है कि यह इतना कुछ कंप्लीट है और हमारे पास जीरो परसंद चांस है कि बुईया मीस हो जाएगा ऐसा तो होई नहीं सकता कि भाई इतना कुछ होने के बाद हमसे बुईया मीस हो जाए एंड गाइस हम तो पूरा ट्राइब करेंगे कि वह कहां पे हैं उनको एजली हम निफ्टा सके समय के कुछिस कर रहा हूं कि वह बंदे हैं कहां पर क्या पता वह केंपर निकले है और उनके पास अच्छी घासी मैडिकेट्स हो तो यार वह भी वह ले सकते हैं बट हम ऐसा होने नहीं देंगे हम चारो और उनका खूजेंगी कि मिलब हैं का और यहां तब ही फुष्ट आने हाला कि यह तब भी मुझे नहीं मार पता बट इसका टीमेट मुझे नहीं पता चर रहा है यह मार कहां से रहा है और भाई यह बंदा मुझे कतगड़ा वाला डेमेज दे चुगा था एंड मैं ट्राइब कर रहा हूं यह बंदा का लोकेशन कहीं से भी पता चल जाया बट तो कहीं दीगें नहीं रहाता और मुझे डाउन कर देता है और यहां पर इसके साथ उर जोन में ही मर जाता है फिर नाजुक पर नहीं है और इसके बात हम लोग लगातार कुछ बिल्यास टिक बनाने वाले हैं और गैशज यहां आप लोग देख सकते हो हमारा सेमी पलस गार रहे हैं मतलब उसी स्टेटरजी के साथ के रहे थे हैं जिसमें हम पहले तो अपने टीमेट से दो बार मिसन लेते थे उसको तीन बार रिवाइब देते थे और अच्छे कहांसे किल के साथ हम लाज़ून में बुईया निकाल देते और यही एक तरीका है आपको हाइस प् का सा प्लस गेन कर सकते हो एन कई आज का टारगेट रहेगा 3,000 को करने का एंड़ तीन हजार स्कोर करने के बाद कल का टारगेट रहेगा भाई सिधा 2,000 प्याएं तो मिलेंगे कल वाली वीडियो में बाय बाय